Hello friends, welcome to my channel. मैं हूँ प्रशंसा। आज मैं आपको ICSE computer zone book की एक चैप्टर पढ़ाऊंगी। Chapter number two, uses of a computer. आज हम इस चैप्टर में कंप्यूटर के यूजेस पढ़ेंगे। A computer is a useful machine. Computer बहुत यूजफुल मशीन है, बहुत अच्छी मशीन है। We use it to do many things. हम कंप्यूटर का यूज करके बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। We use it to type letters. हम लेटर्स लिखने के लिए यूज कर सकते हैं। We use it to listen to music. हम गाना सुनने के लिए यूज कर सकते हैं। We use it to play games. हम गेम्स खेलने के लिए यूज करते हैं। We use it to draw and colour pictures. हम ड्राइंग और कलरिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं कंप्यूटर को। We use it to watch movies. हम मूवीज देखने के लिए यूज कर सकते हैं। We use it to chat with our friends. हम फ्रेंड्स के साथ चैट करने के लिए, बातें करने के लिए यूज करते हैं। जैसे हम मोबाइल से व्हाट्सएप पे चैट करते हैं, वैसे हम कंप्यूटर पे भी चैट्स कर सकते हैं। We use it to know more about something using internet. हम इंटरनेट का यूज करके कुछ ज्यादा जानकारियां ले सकते हैं। जैसे हम गूगल का यूज करते हैं अपनी कोई भी डाउट सॉल्व करने के लिए। We use it to send and receive messages. हम मैसेज सेंड कर सकते हैं और दूसरों से ले सकते हैं। चेक योर प्रोग्रेस. आइए आप अभी तक क्या पढ़े हैं चेक करते हैं। Tick the activities that you can do on computer. हमको एक्टिविटीज दी हुई है, उस पर टिक करना है जो हम कंप्यूटर पे कर सकते हैं। वॉक, वॉक हम कंप्यूटर पे नहीं कर सकते हैं, वॉक तो हम गार्डन में करते हैं, इसलिए क्रॉस। प्ले गेम्स, हाँ हम कंप्यूटर पे गेम्स खेल सकते हैं, टिक। स्विम, नहीं स्विम हम नहीं कर सकते हैं, स्विम तो हम स्विमिंग पूल में करते हैं, क्रॉस। टाइप लेटर्स, हाँ हम कंप्यूटर पे कीबोर्ड की हेल्प से लेटर्स टाइप कर सकते हैं, इसलिए टिक। ड्रॉ पिक्चर्स, हाँ पिक्चर्स भी ड्रॉ कर सकते हैं माउस और कीबोर्ड की हेल्प से, इसलिए टिक। ड्रिंक वाटर, नहीं हम वाटर नहीं ड्रिंक कर सकते कंप्यूटर को यूज करके। वॉच मूवीज, हाँ हम मूवीज देख सकते हैं कंप्यूटर को यूज करके, इसलिए टिक। लिसन टू म्यूजिक, हाँ हम गाना भी सुन सकते हैं कंप्यूटर को यूज करके, इसलिए tick. Places where computer are used. Computer are used in many places. Computer बहुत सारी जगह पे यूज किए जाते हैं, जैसे होम। होम में हम कंप्यूटर यूज करते हैं न्यू चीजें लर्निंग करने के लिए, ड्राइंग करने के लिए और बहुत सारी चीजें के लिए, खेलने के लिए, गेम्स खेलने के लिए। स्कूल, स्कूल में हम कंप्यूटर यूज करते हैं, टीचर हमको पढ़ाती है कंप्यूटर हेल्प करके, जैसे यहाँ पे ये पढ़ा रही है मैम।
शॉप शॉप में कंप्यूटर शॉपकीपर यूज़ करते हैं बिल बनाने के लिए। रेलवे स्टेशन रेलवे स्टेशन पे जो अंकल रहते हैं वो यूज़ करते हैं कंप्यूटर टिकट्स बनाने के लिए। एयरपोर्ट एयरपोर्ट पे कंप्यूटर यूज़ होता है हमारा इंफॉर्मेशन और टिकट्स को रिन्यू करने के लिए। हॉस्पिटल हॉस्पिटल में कंप्यूटर यूज़ होता है हमारा ट्रीटमेंट करने के लिए, जैसे ये नर्स कर रही है।
आज मैंने आपको बस चैप्टर पढ़ाया है, इसका क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको part 2 में दे दूंगी और आप तब तक चैप्टर को अच्छे से रीड करना। टुडेज फैक्ट, इंग्लिश लिटरेचर में एक ही ऐसा वर्ड है जिसकी एंडिंग एम और टी से होती है। वो वर्ड है dreamt, D R E M T, dreamt. Dreamt मतलब सपने देखना। ड्रेम्ट ड्रीम का पास्ट टेंस है और ड्रेम्ट एक ऐसा ही वर्ड है इंग्लिश में जिसकी एंडिंग एम और टी लेटर्स को यूज करके होती है और कोई लेटर की एंडिंग एम और टी लेटर्स को यूज करके नहीं होती है। I hope मैंने आपको जो पढ़ाया है आपको समझ में आ गया है। आपको, आपको कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोलना और मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। Thank you, see you in next video, bye.